Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले DLW Varanasi 2020 के अप्रेंटिस के वैकेंसी के बारे में। तो दोस्तों अंत तक वीडियो को देखिए, हमने आपको डिटेल में बता रखा है वैकेंसी के बारे में, क्या कितनी पोस्ट पे वैकेंसी निकाली गई है, क्या सिलेक्शन क्राइटेरिया रहने वाला है, कितनी सैलरी आपको मिलेगी, सभी जानकारी आपको मिलने वाली है। तो इस वजह से अंत तक वीडियो को देखिए। चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली कोई भी अपडेट DLW Varanasi से रिलेटेड आपसे मिस ना हो सके। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को लाइक एंड शेयर अभी कभी कर दीजिए। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ जो DLW Varanasi का नाम अब चेंज कर दिया गया है, यहाँ अब बनारस बी बी एल डब्ल्यू उसका नाम हो गया बनारस लोकोमोटिव वर्क। तो इस से आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, यहाँ आकर के आप देख सकते हैं। लॉगिन करने के मतलब यहाँ आपको अप्रेंटिस का जो यहाँ नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिया हुआ, तो यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद जो पीडीएफ ओपन होगा। सो फ्रेंड्स, ये है पीडीएफ जो कि आप देख सकते हैं, यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है पंद्रह एक दो हज़ार इक्कीस को ये जारी किया गया है। यहाँ आपको सारा का सारा डिटेल दिया हुआ है। ये वैकेंसी आईटीआई और नॉन आईटीआई दोनों स्टूडेंट के लिए निकाली गई है। यहाँ सबसे पहले पैराग्राफ में यही लिखा हुआ है, तीन सौ पोस्ट पे आईटीआई के लिए वैकेंसी है और यहाँ चौहत्तर पोस्ट पे नॉन आईटीआई की वैकेंसी निकाली गई है। तो दोस्तों अगर आप नॉन आईटीआई मतलब दसवीं पास है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आईटीआई वाले तो ज़रूर अप्लाई करें क्योंकि यहाँ बहुत ही अच्छा चांस है DLW Varanasi के लिए। तो दोस्तों यहाँ हम बात करें कितने सीट पे वैकेंसी निकाली गई है, किस कैटेगरी में, तो यहाँ देख सकते हैं हर एक fitter, carpenter, painter, machinist, welder, electrician के लिए यहाँ वैकेंसी निकाली गई है। टोटल पोस्ट तीन सौ हैं। आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन डाउनलोड करके देख सकते हैं कितने सीट पर कितनी वैकेंसी है। तो दोस्तों यहाँ नॉन आईटीआई के लिए भी fitter, painter, carpenter, machinist, welder और इलेक्ट्रीशियन के लिए वैकेंसी निकाली गई जो कि चौहत्तर पोस्ट की वैकेंसी है। आगे बात करें यहाँ कैसे आपका जो यहाँ किन बच्चों को कैसे सिलेक्शन मिलने वाला है, तो यहाँ देख सकते हैं सारा का सारा डिटेल दिया हुआ है। फ्रेंड्स यहाँ जो क्वालिफिकेशन रहने वाली है ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए, तो नॉन आईटीआई कैंडिडेट के लिए दसवीं में पचास परसेंट मार्क्स आपका रहना चाहिए। अगर आप कंपटीशन एग्जाम या गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों ये आपके लिए बहुत ही अच्छी बुक है जो कि लूसेंट जनरल नॉलेज की बुक है और सिर्फ आपको एक सौ साठ रुपये में मिल जाती है। दोस्तों इस बुक को ज़रूर ट्राई करें जो कि आपको कंपटीशन एग्जाम और गवर्नमेंट जॉब के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। तो दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिलना चाहिए। दसवीं में मतलब आपको पचास परसेंट मार्क्स रहना चाहिए और I T I student के लिए भी सेम क्राइटेरिया है, दसवीं में पचास परसेंट मार्क और I T I में भी पास आउट रहने चाहिए। यहाँ यही बात लिखी हुई है। आगे बात करें यहाँ जो यहाँ क्या नाम है, आप बात करें यहाँ एज क्राइटेरिया के, नॉन आईटीआई कैंडिडेट, यहाँ नॉन आईटीआई कैंडिडेट के लिए पंद्रह साल से एज एज के ऊपर के बच्चे यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, मगर यहाँ 22 साल के नीचे होने चाहिए, मतलब जो नॉन आईटीआई हैं दसवीं पास है। और आईटीआई कैंडिडेट के लिए यहाँ 15 साल से 24 साल एज है। एज लिमिट कुछ ट्रेड के लिए रखी गई है, जैसे कि वेल्डर ट्रेड और कारपेंटर ट्रेड के लिए 15 से 22 साल के स्टूडेंट ही सिर्फ अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ बात करें एज रिलैक्सेशन की, तो यहाँ अगर आप एस सी एस टी हैं तो पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिल जाता है। ओबीसी के लिए तीन साल और फिजिकली हैंडीकैप के लिए यहाँ ten years, S C S T के लिए पंद्रह ईयर्स, ओबीसी के लिए तेरह ईयर्स। एक्स सर्विस मैन है तो यहाँ आपको तीन साल के अलग से देख सकते हैं, सारा डिटेल यहाँ लिखा हुआ है। अब बात करें यहाँ और सारी डिटेल्स की, तो यहाँ कुछ फिज़िकल क्राइटेरिया दिया हुआ है जो कि आपको पढ़ लेना चाहिए। हर एक कैटेगरी के हिसाब से दिया हुआ है, हर एक कैटेगरी का अलग अलग। दोस्तों अगला यहाँ बात करें अब क्या अगला क्वेश्चन है, किस बेस पे यहाँ सिलेक्शन होगा। तो जो ये सिलेक्शन होगा वो मेरिट बेस पे यहाँ सिलेक्शन होता है। और मेरिट बेस पे सिलेक्शन कैसे होगा यहाँ, तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं आप। फ्रेंड्स, आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ जो यहाँ सिलेक्शन होगा वो दसवीं के मार्क्स पे यहाँ सिलेक्शन किया जाएगा, जिसमें आपके पचास परसेंट से ऊपर रहने चाहिए। यहाँ की हालांकि आईटीआई स्टूडेंट के लिए जो मार्क्स है वो नहीं जोड़े जाएंगे, फिर सिर्फ आपके पास मार्कशीट और सर्टिफिकेट रहना चाहिए आईटीआई स्टूडेंट्स का। अब बात करें यहाँ क्या है, अगर आपकी सिलेक्शन प्रोसेस में क्या प्रोसेस रहने वाला, तो अगर किसी भी कैंडिडेट का सेम मार्क्स है, मान लीजिए किसी कैंडिडेट का 90 परसेंट है और किसी और का भी 90 परसेंट है, तो यहाँ सिलेक्शन उस बच्चे का होगा जिसका एज ज़्यादा होगा। अब यहाँ बात करें in case of date of birth, अगर किसी बच्चे का डेट ऑफ बर्थ ज़्यादा है तो यहाँ उसी बच्चे का सिलेक्शन होगा जिसका डेट ऑफ बर्थ ज़्यादा है। दोस्तों बात करें यहाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट की, जैसे कि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं अलग अलग ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर से अप्लाई करते हैं बहुत सारे ट्रेड के लिए, तो ये गलती आपको नहीं करनी है। अगर आप एक स्टूडेंट के लिए सिर्फ एक अप्लाई कर सकते हैं आईटीआई से या नॉन आईटीआई से, अगर आप दूसरा एप्लीकेशन अप्लाई करते हैं तो यहाँ आपका पूरा फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ बात करें बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट जो कि फ़ीस से रिलेटेड है और फॉर्म को कैसे फिल करना है, तो यहाँ फॉर्म जो स्टार्ट हो चुका है आपका पंद्रह तारीख से ही और ये भरा जाएगा सत्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक। तो दोस्तों यहाँ आपको जल्दी से जल्दी अप्लाई कर लेना है। यहाँ सौ रुपये की फ़ीस रखी गई है जो कि ऑनलाइन पेमेंट डेबिट कार्ड से आपको कटवानी है। सो फ्रेंड्स, यहाँ फॉर्म भरने से पहले जो कि इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आपको तैयार कर लेनी है। जैसे कि यहाँ सबसे पहले आपको अपना एक फ़ोटोग्राफ सही से सौ के बी से दो सौ के बी के बीच में आपको कन्वर्ट कर लेना है, जो कि आपका सर्टिफिकेट होगा वो सारे सर्टिफिकेट को सौ से दो सौ के बी के बीच में आपको कन्वर्ट कर लेना है। उसके बाद आपको कैंडिडेट का फ़ोटोग्राफ जेपीजी फॉर्मेट में बीस से पचास के बी के बीच में आपको कन्वर्ट कर लेना है, वरना आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो सकता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि सभी के पास होना चाहिए। हाई स्कूल का मार्कशीट आपके पास होना चाहिए, आईटीआई का मार्कशीट अगर आप आईटीआई से अप्लाई कर रहे हैं तो आईटीआई का मार्कशीट होना चाहिए, वरना दसवीं का सिर्फ होना चाहिए। एससी एसटी ओबीसी के लिए यहाँ आपके पास गवर्नमेंट की सर्टिफिकेट होनी चाहिए, मतलब सर्टिफिकेट ऑफ यहाँ आपके पास रहना चाहिए सर्टिफिकेट। और उसके बाद OBC certificate non creamy layer का जो एक एक सात दो हज़ार बीस से बाद का जो सर्टिफिकेट है वही मान्य होगा, उसके पहले का जो सर्टिफिकेट है वो मान्य नहीं होगा। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, वरना आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। अगर आप हैंडीकैप हैं तो आपको सीएमओ से अपना मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा लेना है ताकि आप फॉर्म में लगा सकें उसको। सो फ्रेंड्स, यहाँ आपको कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है फोटोग्राफ से रिलेटेड। आपका जो फोटोग्राफ है वो फोर सेंटीमीटर इंटू फाइव सेंटीमीटर की रेशियो में रहना चाहिए। आपके पास यहाँ एट फ़ोटो कॉपीज़ होनी चाहिए फ़ोटोग्राफ की, ताकि आप सिलेक्शन के टाइम पे आपको वही फ़ोटो दिखानी है ताकि आपसे कोई गलती ना हो। और यहाँ बात करें आपका जो सर्टिफिकेट है वो रेडी रहना चाहिए, बिल्कुल भी गलती नहीं रहनी चाहिए। यहाँ मेडिकल एग्जामिनेशन भी आपका सही रहना चाहिए, जो कि सर्टिफिकेट अगर आप फिज़िकली हैंडीकैप हैं तो। और यहाँ बात करें, यहाँ बहुत सारे बच्चे डाउट में आते हैं कि रिजेक्ट हो जाए, अगर कुछ गलती करेंगे रिजेक्ट होगा या नहीं होगा। तो यहाँ अगर आप कुछ भी गलती करते हैं, अगर नाम में गलती है, फादर नेम में गलती है, तो यहाँ फॉर्म जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो इस वजह से आप अपना जो फॉर्म है वो सही से ध्यान से भरें, खुद ही भरें हो सके तो। दोस्तों यहाँ और भी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है जो कि आपको इस पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ लेनी चाहिए। अगर आप ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो हमें बताएं, हम आपको अगला वीडियो प्रोवाइड करवाएंगे ऑनलाइन फॉर्म फिल करने से रिलेटेड। फ्रेंड्स, ये है ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ से आपको रजिस्टर और साइन इन का ऑप्शन भी आपको अभी से देखने को मिल जाता है। और फॉर्म यहाँ से पंद्रह एक दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो चुका है, जो कि पंद्रह दो दो हज़ार इक्कीस तक लास्ट डेट रहने वाली है। फ़ी पेमेंट्स सत्रह तारीख तक आप कर सकते हैं। और यहाँ अगर आपको कोई डाउट होता तो यहाँ आपको कॉल करने के लिए भी आपको ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आपको कैसे यहाँ अगर आपको पीडीएफ समझ में नहीं आता, इंग्लिश में है पीडीएफ, तो यहाँ से आप हिंदी में भी डाउनलोड कर सकते हैं नोटिफिकेशन को, तो आसानी से यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, हम आपका डाउट ज़रूर क्लियर करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जैसे ही हम आपको बताएं कि फॉर्म कैसे फिल करना है, ताकि तुरंत अपडेट आपको मिल जाए। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को लाइक एंड शेयर अभी कभी कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।